आज हम बनाएंगे होटल जैसी स्वादिष्ट idli sambar और नारियल की चटनी। आप इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबसे पहले मीडियम फ्लेम गैस पे कुकर को गर्म होने दें। अब इसमें हाफ कप तुअर दाल या arhar dal डालें। दाल को हमें कलर चेंज होने तक भूनना है। इससे सांभर बहुत टेस्टी बनेगी। दाल का कलर दाल के साइड्स में चेंज होने लगा है तो आप गैस का फ्लेम बंद कर दें और दाल को भिगोकर 10 मिनट के लिए रख दें। दाल जब तक भीग रहे हैं हम तब तक इडली का बैटर रेडी कर लेंगे। इडली के बैटर बनाने के लिए एक बाउल लें, इसमें तीन कप suji लें। जितना suji लें उसका आधा हमें ताज़ा दही लेना है, यानी कि इसमें डेढ़ कप दही डालें। आप जिस बर्तन से माप रहे हो जितनी suji लें उसका आधा दही डाल दें। अब suji और दही को अच्छे से मिक्स करें। अभी इसका बैटर काफ़ी थिक है, बैटर अच्छे से बन भी नहीं रहा है। अभी अब हम इसमें पानी डालेंगे। सबसे पहले एक कप पानी लें, इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएं और बैटर को मिक्स करते जाएं। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए पूरा एक कप पानी बैटर में डाल दिया, फिर भी बैटर अभी थिक ही है। तो अभी हाफ कप पानी और लें और हाफ कप में से वन बाय फोर कप पानी बैटर में डालें और इसको अच्छे से मिक्स करें। अभी मुझे बैटर सही लग रहा है। इडली का बैटर बनके तैयार है। इडली का बैटर बनाने में तीन कप suji, डेढ़ कप ताज़ा दही और एक कप और एक चौथाई कप यानी सवा कप पानी डाला है। इसमें आधी छोटी चम्मच नमक डालें। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें। बैटर बनाने में पानी थोड़ा कम या ज़्यादा लग सकता है। आपके पास पतली या मोटी वाली जो भी suji अवेलेबल हो उसको यूज कर लें। बैटर रेडी है। इसको ढककर 10 से 15 मिनट के लिए साइड रखें ताकि suji फूले। अब एक कप में आधा कप गर्म पानी लें और इसमें नींबू जितने साइज़ का इमली गर्म पानी में डाल दें। इसको हम बाद में यूज़ करेंगे। दाल को भीगे हुए 10 मिनट हो गए हैं। दाल को 2-3 पानी से अच्छे से धो लें। अब इसमें दो कप पानी डालें। आपने जितनी दाल ली है उसका चार गुना पानी डालें। अब इसमें एक छोटा चम्मच नमक, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले लें। आधी छोटी चम्मच haldi powder डालें और एक छोटा चम्मच तेल डालें। तेल डालने से दाल पकते समय कुकर से पानी ज़्यादा बाहर नहीं आएगा। अब कुकर का ढक्कन लगाएं और दाल को मीडियम टू हाई फ्लेम पे पाँच सीटी आने तक पकाएं। पाँच सीटी आने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर दें।
और कुकर को खुद ही ठंडा होने दें। जब दाल को गैस पे कुक होने रखा था, उस टाइम को ही यूज़ करके मैंने नारियल की चटनी बना ली थी। एक ताज़ा नारियल को तोड़ लें, इसमें से आधा नारियल की चटनी बनाई है। तो आधे नारियल के हार्ड शेल को हटा दें। अब नारियल के पीछे जो ब्राउन वाला पार्ट है, उसको भी पीलर की सहायता से छील के हटा देंगे। इसको हटाने से चटनी बिल्कुल होटल जैसी सफ़ेद बनेगी। नारियल के ब्राउन वाले पार्ट को पीलर से छीलने के बाद नारियल को धो लें। अब एक मिक्सी का जार लें। जार में नारियल के छोटे छोटे साइज़ के टुकड़े करने के बाद डालें। इससे चटनी स्मूथ बनेगी। यदि आपने नारियल के बड़े टुकड़ों को ही मिक्सी के जार में डाल के नारियल की चटनी पीसी, तो इसमें नारियल के चंक्स मौजूद रहेंगे। इसलिए नारियल को छोटे छोटे साइज़ के टुकड़ों में करने के बाद ही इसको चटनी बनाएँ। अब जार में दो हरी मिर्च डालें। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें। आधा इंच अदरक के टुकड़े को चॉप करके डाल दें। एक बड़ा चम्मच भुना हुआ चना डालें। सबको डालकर मिक्सी में पीस लें। नारियल पीस चुका है, अभी ये काफ़ी ड्राई है। इसमें पाँच से छः बड़े चम्मच पानी डालें और इसको मिक्सी में पीस लें। पानी डालने के बाद नारियल की चटनी को एक बार मिक्सी में फिर से पीस लें। अब इसमें आधी छोटी चम्मच नमक डालें। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले लें। नमक डालकर चटनी को मिक्सी में एक बार घुमा लें। अब चटनी तैयार है। चटनी को एक बाउल में निकाल लें। अभी जो मिक्सी के जार में चटनी बच गई है, उसमें दो तीन बड़े चम्मच पानी डालकर इसको भी बाउल में डाल लें। सबको अच्छे से मिक्स करें। यदि आपको चटनी गाढ़ी लग रही है, इसमें थोड़ा पानी डालकर मिक्स कर लें। अब चटनी में तड़का लगाने के लिए एक तड़का पैन को गैस पे गर्म होने दें। अब इसमें एक से दो छोटे चम्मच तेल डालें। तेल के गर्म होने पे एक चौथाई छोटी चम्मच सरसों के दाने डालें और सरसों के दाने तड़कने के बाद इसमें पाँच से छः करी पत्ते और एक सूखी लाल मिर्च डालें। अब गैस का फ्लेम बंद कर दें और तड़के को चटनी के ऊपर डालकर चटनी को ढक दें। नारियल की चटनी तैयार है। इडली का बैटर रेस्ट करते हुए लगभग पंद्रह मिनट हो गए हैं। अभी अब हम सबसे पहले इडली स्टैंड को निकाल लेते हैं। अब इडली स्टैंड के सारे खांचों को रिफाइंड ऑयल या घी से ग्रीस कर दें। मैंने रिफाइंड ऑयल से ग्रीस किया है। इससे इडली बनने के बाद इसमें चिपकेगी नहीं। इडली के सारे खांचों को ग्रीस करने के बाद अब मैंने कुकर निकाला। मैं कुकर में ही इडली बनाती हूँ। आप जिस बर्तन में इडली बनाते हैं उसमें पानी डालकर उसे गैस पे गर्म होने दें। कुकर में मैंने एक वायर स्टैंड डाला ताकि इडली स्टैंड पानी के लेवल से ऊपर रहे और वायर स्टैंड को डूबने तक इसमें पानी डाल दिया और कुकर को गैस पे मीडियम फ्लेम पे गर्म होने दें।
अब इडली के बैटर की तरफ चलते हैं। बैटर को लें, बैटर को अच्छे से मिक्स करें। मेरे पास जो इडली स्टैंड है उसमें बारह खांचे हैं, यानी कि एक बार में बारह इडली बनेगी, लेकिन बैटर उससे काफ़ी ज़्यादा है तो हम इसमें एक बार में eno नहीं मिलाएंगे। अब एक दूसरा बाउल लें जिसमें बारह इडली के लगभग का बैटर डालें या फिर जितना बैटर है उसका वन थर्ड बैटर डाल दें। अब इस वाले बैटर में हाफ टी स्पून eno डालें। eno को एक्टिवेट करने के लिए इसके ऊपर एक बड़ा चम्मच पानी डालें और eno को बैटर में अच्छे से मिक्स करें। इडली का बैटर तैयार है। अब बैटर को ग्रीस किए हुए इडली के खांचों में डालते जाएं। सभी इडली की प्लेट को इडली स्टैंड में लगाते जाएं। जब तक हमने इडली के बैटर को इडली के खांचों में डाला, इधर कुकर में पानी भी गर्म हो गया है। अब कुकर में इडली स्टैंड डालें और कुकर के ढक्कन का गैस्केट और विसिल निकाल कर ढक्कन लगा दें। इडली को पाँच मिनट फुल फ्लेम पे और पंद्रह मिनट लो फ्लेम पे कुक करें। अब हम सांभर को रेडी करने की तैयारी करते हैं। इसके लिए मैंने सीताफल, बीन्स और टमाटर लिए हैं। सीताफल के छिलके व गूदे वाले पार्ट को हटाकर सीताफल को धो लें और इसके बाद चॉप कर लें। बीन्स को भी फाइन चॉप कर लें। मैंने सहजन फ्रोजन यूज किया, यदि आप फ्रेश वाला ले रहे हैं तो उसको भी छील कर कट कर लें। अब मीडियम फ्लेम गैस पे पैन को गर्म होने दें। पैन के गर्म होने पे इसमें एक बड़ा चम्मच mustard oil डालें। आप जो oil यूज़ करते हो यूज़ कर लें। तेल के गर्म होने पर इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच हींग डालें। अब इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच मेथी दाना डालें, आधी छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच सरसों के दाने और दो सूखी लाल मिर्च को तोड़ के डाल लें। आठ से दस करी पत्ता डालें। अब इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज को स्लाइस करके डाल दें। प्याज को हमें लाइट गोल्डन कलर के होने तक भूनना है। आज idli sambar और चटनी बनाने में मैंने हर जगह mustard oil का यूज किया है। आप अपने घर में जो भी oil यूज़ करते हैं यूज़ कर लें। प्याज के लाइट गोल्डन कलर होने के बाद इसमें कटे हुए सीताफल और फाइन चॉप किए हुए बीन्स को डाल लें। यदि आप फ्रेश सहजन को यूज़ कर रहे हैं तो अभी ही डालें। मैं फ्रोज़न यूज़ कर रही हूँ, इसलिए उसको बाद में डालूँगी। सब्जी को बीच-बीच में चलाते हुए अभी हमें चार से पाँच मिनट तक भूनना है। तो जब तक सब्जी भून रही है तब तक हम कुक किए हुए दाल को देख लेते हैं। कुकर ठंडा हो गया है तो अभी कुकर का ढक्कन खोलकर दाल चेक कर लेते हैं कि दाल कुक हुए या नहीं।
दाल अच्छे से कुक हो गए हैं। अब दाल घटनी की सहायता से या विस्कर की सहायता से दाल को मैश कर लें। इससे दाल मैशी हो जाएँगे, वो अलग-अलग नहीं दिखेंगे। सांभर में हमें दाल मैशी ही चाहिए। दाल को साइड कर देते हैं। सब्जी को भूनते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें फ्रोजन ड्रम स्टिक डाल देंगे। इसको मैंने सीजन के समय घर में ही बना लिया था। अब सहजन को डालने के बाद दो से तीन मिनट सब्जी को और भूनें। दो मिनट के बाद इसमें तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को फाइन चॉप करके डाल दें। साथ ही इसमें आधी छोटी चम्मच नमक और एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी डाल दें और सबको अच्छे से मिक्स करें। सब्जियों को हमें टमाटर के मैशी होने तक कुक करना है। सब्जियों को बीच-बीच में चलाते रहें। टमाटर के मैशी होने के बाद इसमें दो बड़े चम्मच सांभर मसाला डाल दें। मैंने होममेड सांभर मसाला का यूज किया है। इसकी रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। यह सांभर आठ से नौ सर्विंग के लिए है। सांभर मसाला को सब्जी में अच्छे से मिक्स करें और गैस का फ्लेम बंद कर दें। सब्जी को आप मैश किए हुए दाल में डाल दें। दाल में सब्जी को डालकर अच्छे से मिक्स करें। अब भिगोई हुई इमली को हाथों से अच्छे से मैश करें। गर्म पानी में भिगोने की वजह से ये काफ़ी मैशी हो गए हैं। अब कुकर के ऊपर एक छन्ना रखें और इसमें कप वाली इमली को पानी समेत डाल दें। अब एक गिलास पानी लें और इमली पर पानी डालते हुए एक हाथ से मैश करते रहें ताकि इमली का ज़्यादा से ज़्यादा पानी दाल में जाए। इससे सांभर बहुत टेस्टी बनता है। बचे हुए इमली के पल्प को हटा दें। इमली वाले पानी को दाल में अच्छे से मिक्स कर लें और सांभर को टेस्ट कर लें और इसमें नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सही कर लें। मुझे नमक सही लग रहा है। अब कुकर का ढक्कन बंद करके मीडियम टू हाई फ्लेम पे एक सीटी लगाएँ और गैस बंद कर दें। इधर इडली को गैस पे रखे हुए 20 मिनट हो गए हैं। अभी एक नाइफ़ से इडली को चेक कर लें ये कुक हुए या नहीं। नाइफ़ को इडली में डाला, ये क्लीन आ रहा है, इसका मतलब ये कुक हो गया है। इडली को पाँच मिनट फुल फ्लेम पे और पंद्रह मिनट लो फ्लेम पे कुक किया है। इडली स्टैंड को बाहर निकाल लें। इडली सही से कुक हुए या नहीं यह चेक करते समय यदि आपका नाइफ़ क्लीन नहीं आ रहा तो इडली को पाँच मिनट और कुक कर लें। सारे खांचों को अलग-अलग करने के बाद पाँच मिनट ठंडा होने दें और पाँच मिनट के बाद इडली को एक नाइफ़ की सहायता से निकाल लें। एक नाइफ़ को इडली के खांचों में चारों तरफ घुमाएँ और इडली निकाल लें। इससे इडली बिल्कुल क्लीन निकलती है।
नेक्स्ट टाइम इडली का बैटर डालने से पहले इडली के खांचों को ग्रीस कर लें, इससे आपकी एक भी इडली चिपकेगी नहीं। मैं आपको अभी एक इडली तोड़ के दिखाती हूँ कि अंदर से भी कितने फ्लफ़ी बने हैं। इडली के सेकेंड और थर्ड बैच को इसी तरह से हम बना लेंगे। सांभर में एक सीटी लगने के बाद गैस बंद कर दिया था। कुकर खुद ही ठंडा हुआ है। अभी हम सांभर को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और सांभर को एक पतीले में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अभी मैं आपको सांभर की कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ। मुझे गर्मा गर्म सर्व करनी है तो कंसिस्टेंसी सही है, पर ठंडी होने के बाद ये गाढ़ी हो जाएगी। अभी हम सांभर में तड़का लगा लेते हैं। इसके लिए एक तड़का पैन को गैस पे गर्म होने दें। अब इसमें एक छोटा चम्मच सरसों तेल डालें। तेल के गर्म होने पे एक चौथाई छोटी चम्मच सरसों के दाने और सात से आठ करी पत्ते डालें। इनके तड़कने के बाद गैस बंद करें और तड़के को पतीले में डालकर पतीला ढक दें। सांभर तैयार है। idli sambar के साथ आपको कौन सी चटनी खानी पसंद है? मैंने idli sambar नारियल की चटनी सर्व की है।